हेलो दोस्तों, मैं आपका गाइड, आपका दोस्त अनुराग पांडे और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। NCERT कक्षा ग्यारह का भूगोल चल रहा था, ठीक है। हमने बताया था ये स्पेशल डिमांड पे वीडियो बनाई जा रही है और कक्षा ग्यारह का चैप्टर नौ है, चैप्टर का नाम है प्रवणता संतुलन की प्रक्रियाएं, ठीक है। और अगर ऑप्शनल की बात करें, वैकल्पिक विषय की बात करें भूगोल की, तो उसका पहला पेपर है प्रवणता, ठीक है, प्रवणता संतुलन। इस चैप्टर से आपका ऑप्शनल भी कवर होगा, जीएस भी कवर होगा और साथ में जो पेपर्स हुए हैं भी एग्ज़ाम्स, उसमें किस प्रकार से प्रश्न आए हुए हैं उनका भी जिक्र हम कर रहे हैं, पिछले वीडियोज़ में भी किया था हमने। तो इसलिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है कि जिससे आपको दो फायदा हो रहा है। एक तीसरा फ़ायदा रिवीजन का भी है, पिछले प्रश्न जो आए हैं वो किस तरीके से आए हैं, क्या पूछा गया, उनका उत्तर क्या होगा, इस तरीके से तीन फायदे हैं। तो इस वीडियो को देखने से, सुनने से बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको जो उत्तर लिखना होता है, ऑप्शनल हो, मतलब वैकल्पिक विषय हो या फिर जीएस का पेपर हो, तो उसमें आप मुख्य परीक्षा में किस प्रकार से लिखेंगे इसको, शब्द भी मिल जाएंगे आपको और लिखने का तरीका भी पता चल जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग पढ़ भी रहे हैं अच्छे से, वीडियो आप लोग अच्छे से देख भी रहे हैं। नहीं देख रहे हैं तो भैया देखने लग जाइए, क्योंकि हमें लगता है इससे कहीं अलग सॉल्यूशन आपको मिलेगा और सिंपल सॉल्यूशन है, ठीक है। कोई हम ऐसी किताब भी नहीं बताते कि जो आपकी पहुंच से बाहर हो या जिसको ख़रीदने के लिए आपको मार्केट जाना पड़े, ठीक है। हम कहते हैं वीडियो देख लीजिए, वीडियो को नोट डाउन कर लो आप, उससे बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा, जैसा कि पिछले दो तीन सालों से हो रहा है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं हम। लास्ट जो टॉपिक देखे थे, नदी, गहरी नदी घाटी, नदी, नदी घाटियों के नदी घाटी के भाग हमने देखा था लास्ट टॉपिक पहले वाले वीडियो में। आज दूसरा वीडियो है इसका, इसी चैप्टर का। इसमें हम शुरुआत करेंगे अपरदन चक्र से। तो अपरदन चक्र होता क्या है ये आपको पता है, संतुलन की एक प्रक्रिया है ये कि जो हमेशा चलता रहता है। अपरदन तब तक होता है जब तक उसे एक निश्चित, एक समुचित, एक स्थायी जगह नहीं मिल जाती है, ठीक है। और जहाँ पे स्थायी एक जगह मिल जाती है उसके बाद फिर वहाँ से भी अपरदन स्टार्ट होता है, है ना।
तो अपरदन चक्र हम देखेंगे। अपरदन चक्र है क्या आखिरकार? ठीक है, होता क्या अपरदन चक्र भाई? यदि नदी द्वारा विभिन्न व्यवस्थाओं में बनाई गई घाटी के आकार और विशिष्ट स्थलाकृतियों का हम नदी की अवस्थाओं के संदर्भ में अध्ययन करें तो नदी के अपरदन और निक्षेपण क्रियाओं द्वारा बनाई तथा थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ना, तो साफ साफ दिखेगा भी और समझ में भी आएगा। ठीक है, बनाई और बाद में सुधारी गई स्थलाकृतियाँ अच्छी तरह समझ में आ जाती हैं। अमेरिकी वैज्ञानिक हैं डेविस, डेविस का नाम याद रखना है। इन्होंने प्रकट किया था कि स्थलाकृतियों का क्रमिक विकास होता है जो कई कारकों द्वारा नियमित होता है, और ये मुख्य कारक कौन-कौन से हैं भाई? संरचना, चट्टानों के गुण, स्वभाव, नाम याद रखना, संरचना, चट्टानों के गुण, स्वभाव, परिवर्तन लाने वाली प्रक्रियाएं तथा उस क्षेत्र में अपरदन की अवस्था। ये डेविस महोदय ने बताया है। उन्हीं के अनुसार स्थल रूपी स्थल रूपों में एक के बाद एक परिवर्तन एक निश्चित क्रमबद्ध विकास के रूप में होता है, जिन्हें अवस्था बोला जाता है भाई। ठीक है, इस तरह का जो क्रमिक विकास है को उन्होंने क्या कहा? स्थलाकृतियों का विकास चक्र या फिर अपरदन चक्र। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि अपरदन चक्र है क्या डेविस महोदय के अनुसार भाई। परिवर्तन के विभिन्न कारकों द्वारा स्थलाकृतियों के क्रमिक विकास की व्याख्या करते समय युवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था नाम नामक तीन अवस्थाओं पर विचार किया जाता है। और याद रखना, वृद्धावस्था में अपरदन कैसा होगा? बहुत धीमी गति से होगा, है ना। नदी घाटी के क्रमिक विकास में घटित होने वाले इस चक्र को हम सामान्य अपरदन चक्र कहते हैं। सामान्य अपरदन चक्र क्या होता है ये आपको पता होगा, क्योंकि धरातल के अधिकांश भाग पर स्थलाकृतियों के निर्माण में धरातल पर क्या होता है, बहने वाले जल का ही योगदान होता है और एक उत्थित भूभाग, उत्थित मतलब उठा हुआ, ठीक है, ध्यान रखना, उत्थित का मतलब उठा हुआ भूभाग भी अपरदन चक्र के समापन के समय काफी नीचा और लगभग चौरस सपाट मैदान का रूप ले लेता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, उपांत मैदान कहते हैं। तो उपांत मैदान क्या है ये भी बात पता चल गई हमें। वैसे तो किसी अपरदन चक्र का अंतिम समापन केवल सैद्धांतिक ही लगता है, क्योंकि वास्तव में कोई भी अपरदन चक्र पूरा नहीं होता है। हमने बताया है कि अपरदन चलता ही रहता है, कभी रुकता नहीं है।
अपरदन चक्र के पूर्ण होने के लिए एक बहुत ही लंबी अवधि की जरूरत पड़ती है, किंतु पृथ्वी का धरातल इतनी लंबी अवधि तक शांत नहीं रह सकता है। भूकंप भूकंप आते रहते हैं, ज्वालामुखी भूकंप ये सब आते ही रहते हैं, है ना। तो अतः किसी भी अपरदन चक्र में समय समय पर व्यवधान आते रहते हैं। ये व्यवधान जो होते हैं मुख्यतः जलवायु परिवर्तन या आकस्मिक भूसंचरणों के कारण होते हैं। इनके कारण अपरदन चक्र बीच में ही बाधित हो जाता है और फिर नए चक्र की शुरुआत हो जाती है। किसके कारण भाई? जलवायु में परिवर्तन हो जाए या आकस्मिक भूसंचरण कुछ हो जाए, ऐसा हो जाए, फिर नया चक्र चालू होता है। और प्रौढ़ावस्था वाला जो क्षेत्र है ना, वो युवावस्था में परिणत हो जाता है उसी समय। अतः किसी पुराने अपरदन चक्र में एक नया अपरदन चक्र चलने लगता है। ये बात हमें स्टेटमेंट के रूप में याद रखनी है। आगे देखेंगे नदी घाटी का विकास कैसे होता है। फिर नदी घाटी के ढाल की तीव्रता ऊपरी भाग में सबसे अधिक होती है, आपको पता है। मध्य भाग में कम होती है और निचले भाग में तो न्यूनतम होती है या होती भी नहीं, होती तो है ही है क्योंकि नदी चलती रहती है, वो न्यूनतम होती है। ऊपरी भाग में नदी की अपरदन शक्ति क्या होगी? जब तीव्रता से नदी बह रही है तो जाहिर सी बात है वहाँ पे अपरदन बहुत तेजी तेजी से होगा। वही है युवावस्था उसकी। प्रौढ़ावस्था जब मध्य भाग में पहुंचे और वृद्धावस्था जब मैदानी भाग में पहुंच जाए, बहुत धीरे धीरे गति करे। और नदी अपनी युवावस्था में रहती है, स्थलाकृतियाँ भी युवावस्था में होती भाई। घाटी का तल तेजी से कटकर नीचा होता जाता है और मध्य भाग में अपरदन और निक्षेपण कार्य दोनों लगभग बराबर मात्रा में होते रहते हैं। जाहिर सी बात है कहीं से कुछ कटेगा तो कहीं ना कहीं जाके वो रुकेगा भी, है ना। याद रखना, अपक्षय, अपरदन और निक्षेपण तीन क्रियाएं हैं। अपक्षय का मतलब क्या है कि चट्टानों का टूट कर गिरना अपक्षय है। वो टूट कर गिरे हुए भाग का जब परिवहन होता है उसको हम अपरदन बोलते हैं। और जब वही परिवहित भाग चट्टान का, वही परिवहित भाग जब जाकर किसी जगह पर स्थापित या स्थायी होता है, जहाँ पे जम जाता है, उस क्षेत्र को, उस क्रिया को हम निक्षेपण बोलते हैं। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यहाँ नदी का आचरण और स्थलाकृतियाँ प्रौढ़ावस्था प्रौढ़ावस्था वाली होती हैं। मध्य भाग में हमने पहले ही बता दिया, ठीक है। निचले भाग में जहाँ अपरदन कार्य करीब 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 समाप्त ही हो चुका होता है और निक्षेपण कार्य अत्यधिक मात्रा में होता है, वहीं नदी का आचरण तथा वहाँ बनाई गई स्थलाकृतियाँ वृद्धावस्था का संकेत करती हैं भाई। यद्यप नदी की युवावस्था ऊपरी भाग में बहुत समय तक बनी रहती है, याद रखना निचले भाग में शीघ्र ही वो वृद्धावस्था में परिवर्तित हो जाती है। एक नया क्षेत्र जैसे ही समुद्र की सतह के ऊपर उठता है, उसके धरातल पर बहने वाले जल की क्रिया के कारण अपरदन चक्र फिर से प्रारंभ होता। नदी द्वारा किए गए जाने वाले कार्य और क्षेत्र में विकसित स्थलाकृतियों को देखकर अपरदन चक्र की अवस्था को आसानी से पहचाना जा सकता है। प्रत्येक अवस्था में नदी के विशेष कार्य और विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का विश्लेषण ऊपर किया जा चुका है, हमने पहले भी देख चुका, देख रखा है सब। ठीक है, उद्गम से लेकर नदी के मुहाने तक, जहाँ से इसकी उत्पत्ति हो रही है और जहाँ पर ये जाके समुद्र में मिल रही है, या समुद्र में नहीं तो किसी न किसी नदी में मिलती होगी या किसी झील में मिलती होगी, वहाँ तक की बात हो रही है। मुहाना क्या है? जहाँ पर ये जाके अपना अंत करती है, उसी को हम मुहाना बोलते हैं। उत्पत्ति आपको पता है, उत्पत्ति मतलब जहाँ से उत्पन्न होती होगी, तो याद रखना। नदी के तल की ऊंचाइयों को दर्शाने के लिए यदि पार्श्व काट का एक रेखाचित्र बनाया जाए तो वह एक निष्कोण वक्र, क्या स्मूथ कर्व बनेगा, जो अंतिम अवस्था में प्रवणित वक्र का द्योतक होगा। यह वक्र नदी के मुहाने के पास लगभग समतल दिखेगा भाई। इसके ढाल की तीव्रता ऊपर की ओर क्रमशः बढ़ती जाएगी और उद्गम के निकट क्या हो जाएगा, ऊंचाई काफी तीव्र हो जाएगा ये भाई, बिल्कुल ऊंचाई पे पहुंचेगी जहां उत्पत्ति उद्गम हो रहा है ना इसका। जैसे जैसे ऊंचाई पर बढ़ते जाएंगे इसकी तीव्रता बढ़ती जाएगी और जैसे ही हम उद्गम पे पहुंचेंगे वहां पे इसकी तीव्रता बहुत तेज हो जाती है। उस झील या समुद्र के तल को जिसमें नदी गिरती है, नदी अपरदन का आधार तल होता है। याद रखना, समुद्र का तल हो या झील का तल हो, जहाँ पे वो नदी मिलेगी, जहाँ पे वो नदी गिरेगी, उसे ही हम नदी अपरदन का आधार तल बोलेंगे। और यह वह तल है भैया जिस पर नदी अपने मुहाने के पास बहती है। ठीक है, पूरी नदी घाटी का आधार तल उस न्यूनतम ढाल वाले तल को कहेंगे जिस पर नदी अपने अवसादी बोझ के साथ सुविधापूर्वक बह सकती है, उसी को हम क्या बोलेंगे, न्यूनतम ढाल वाला तल, जहाँ पर सुविधा अनुसार सुविधापूर्वक बहेगी। कोई भी नदी अपनी घाटी के तल को तल को आधार तल के नीचे नहीं काट सकती, ये कन्फर्म है। तो ये पॉइंट हमें ध्यान रखना है कि कोई भी नदी अपनी घाटी के तल को आधार तल के नीचे नहीं काट सकती। तल को काटकर नीचा करते समय नदी का लक्ष्य ही होता है क्या, कि आधार तल तक पहुंचना। कुछ नदियों के आधार तल अस्थायी होते हैं और ये वे नदियां हैं जो किसी झील या किसी बड़ी नदी में गिरती हैं। तो जिनका आधार तल अस्थायी होता है ना, पक्का है कि वो नदी किसी झील में मिल रही होगी या किसी दूसरी बड़ी नदी में जाके मिल रही होगी।
नदी अपने स्थायी आधार तल पर तभी पहुँचती जब मार्ग की सभी असमानताओं को वो हटा देती है, तभी वो पहुँचती कहाँ पे? अपने आधार तल पे, स्थायी आधार तल पे। घाटी में स्थित स्थलाकृतियाँ भी समतल मैदान जैसी होती हैं। याद रखना, नदी अपना यह अंतिम लक्ष्य शायद ही कभी पूरा कर पाती होगी। यदि कभी नदी ने यह लक्ष्य पूरा कर भी लिया हो तो भी यह हमेशा के लिए बना नहीं रह जाता, बना नहीं रह पाएगा हमेशा। समुद्री स्थल का सतह भी जो सबसे अधिक और सबसे अधिक स्थायी आधार तल माना जाता है, हमेशा के लिए वो भी स्थायी नहीं रहता है। ये बात हमें ध्यान रखना है। अब हम देखेंगे कि अंतिम आधार तल का लक्ष्य क्यों नहीं प्राप्त होता भाई, या अपरदन चक्र की वृद्धावस्था के अंतिम चरण का समापन क्यों नहीं हो पाता, क्यों नहीं होता भाई, अभी हम देखेंगे आगे। यदि उस झील का जल स्तर जिसमें नदी गिर रही है, यदि उस नदी का, उस झील का जल स्तर जिसमें नदी गिरती है किसी कारण से नीचा हो जाता है, ध्यान रखना, तो नदी अपरदन का आधार तल कैसा हो जाएगा, नीचा हो जाएगा। समुद्र में गिरने वाली नदियों में भी ठीक यही परिस्थिति उस समय होगी जब समुद्र का जल स्तर नीचा हो जाएगा। आपने पढ़ा भी होगा कि बंगाल की खाड़ी में जो नदियाँ मिलती हैं वो डेल्टा का निर्माण करती हैं, अरब सागर में जो गिरती हैं वो एस्चुरी बनाती हैं। वो क्यों बनाती हैं भाई? दोनों में अंतर है। एक तरफ नदी आराम से जाके मिलती है, ठीक है, एक में एक तरफ नदी क्या करती है, एकाएक मुहाने पर जैसे ही पहुंचती है वो धपाक से बड़ी तेजी के साथ, तीव्रता के साथ वो समुद्र में मिल जाती है। ये अरब सागर की नदियां हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सिंधु नदी के बारे में ऐसा नहीं है, क्योंकि सिंधु नदी डेल्टा का निर्माण करती है, याद रखना ये भी। समझ रहे? चलिए आगे देखते हैं। समुद्र में गिरने वाली नदियों की में भी यही परिस्थिति होती है, ठीक है। अच्छा, जब समुद्र का जल, अच्छा, हिमानीकरण कल्प में जब बृहत स्थलभाग पर बर्फ का जमा होने लगता है तो ऐसी परिस्थिति आ जाती है। ऐसी हालत में निष्कोण प्रवीण प्रवणित वक्र मुहाने के पास टूट जाएगा और नदी अपनी घाटी के प्रवणता संतुलन के लिए अपनी घाटी के तल को मुहाने से ऊपर की ओर क्रमशः काटना फिर से प्रारंभ कर देती है। हम्म? प्रवणित घाटी तल में व्यवधान उत्पन्न होने देगी, होने पर क्या करेगी भाई? अपने तल का बहुधा नीचे से ऊपर की ओर सुधार करने लगती है। अपने पुराने निक्षेपों में जब नदी नए सिरे से अपरदन शुरू करती है तो दोनों किनारों पर पुराने निक्षेप को नदी वेदिकाओं के रूप में छोड़ देती है। जब वो फिर से अपरदन का काम स्टार्ट करती है तब की बात है ये बात समझ रहे?
तो क्या होता है, इस प्रक्रिया में सैकड़ों हजारों वर्ष लगते हैं, ऐसा नहीं है कि तत्काल में हो जाए, एक दो दिन में, एक दो महीना में, एक दो साल में। इस प्रक्रिया में सैकड़ों हजारों वर्ष लगते हैं, किंतु जब जब आधार तल नीचा होता है तब तब नदी अपने पुराने निक्षेप में या आवश्यकता पड़ने पर आधारी चट्टान में भी अपरदन करके उसे अपनी घाटी से गहरा बना देती है, जब जब आवश्यकता होगी। यह प्रक्रिया आवश्यकता अनुसार कई बार दोहराई भी जा सकती है। ठीक इसके विपरीत, इसके अलग हम देखेंगे स्थलमंडल पर। तो स्थलमंडल ऊपर उठता है, स्थलखंड ऊपर उठता है तो नया अपरदन चक्र ऊपर से शुरू होता है। बात समझ? चलिए आगे देखते हैं। जहां पर क्या होता है कि ढाल उत्थान के कारण तीव्र हो जाता है। जलवायु परिवर्तन के कारण जब बड़े पैमाने पर हिमाच्छादित प्रदेशों में से बर्फ अधिक मात्रा में पिघलने लगती है तो समुद्र का जल स्तर भी क्या करता है, ऊपर उठता भी है, और ऐसी परिस्थिति में नदियों की भार वहन की शक्ति भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। क्यों कम होती है? हुँ? और वो तेजी से निक्षेपण कार्य शुरू कर देती हैं। भाई जल स्तर बढ़ गया ना समुद्र का, इसीलिए तो ऐसा हो रहा है कि उनकी भारवाहन क्षमता कम हो रही है। नदी घाटी के पुराने तल पर नए अवसादों का निक्षेपण होता है और तल क्या होता है, ऊंचा उठने लगेगा। मतलब क्या है, मतलब यह है कि उस घाटी में नए अपरदन चक्र का कार्य शुरू हो जाता है। यदि भूसंचरण से या जलवायु के परिवर्तन से पुरानी नदियां फिर से युवावस्था में आ जाएं तो क्या होगा, पुनर्यौवन, रिजुविनेशन उसे बोलते हैं, जब ये फिर से युवावस्था में नदी आ जाती है जलवायु परिवर्तन के कारण। उद्गम के समीप यदि स्थलखंड का उत्थान होता है या फिर मुहाने के पास समुद्री जल स्तर का पतन होता है, ध्यान रखना, या फिर स्थलखंड का उत्थान हो जाए उद्गम के पास, या फिर समुद्र जल स्तर का पतन हो जाए तो क्या होगा, तो नदियां फिर से युवा युवा हो जाती हैं भैया, और नदी की अपरदन क्षमता भी बढ़ जाती है और नदी घाटी के तल को काट कर नीचा करने वाली क्रिया फिर से शुरू हो जाती है और इसके परिणाम स्वरूप पुरानी घाटी के नीचे एक नई घाटी का भी निर्माण शुरू हो जाता है और नदी वेदिकाएं फिर से बनने लगती हैं। और क्या होता है, फिर विसर्पी मार्ग में तल के गहरा होने से गहरे विसर्प बनते हैं। ऐसे विसर्पों के दोनों किनारे क्या होते हैं, तीव्र ढाल वाले होते हैं। नदी घाटी तल के पुराने ढाल में व्यवधान उत्पन्न होने से ही नए अपरदन चक्र की शुरुआत होती है। याद रखना, यदि समुद्र का जल स्तर ऊंचा हो जाए या स्थलखंड धंस कर नीचा हो जाए तो क्या होगा, तो युवा नदियां भी वृद्धावस्था में आ जाएंगी। मतलब भैया ध्यान रखना, उद्गम नीचे हो जाए और जल स्तर ऊपर हो जाए तो नदी क्या होगी? वृद्धावस्था। और जब उद्गम ऊंचा हो जाए, समुद्री जल स्तर नीचा हो जाए तो क्या होगा? तो भैया नदी युवावस्था में होगी। बात समझ में आ रही? वेरी गुड। चलिए फिर वृद्धावस्था में आएगी तो ऐसा होने पर क्या होगा? नदियों का अपरदन काम भी धीमा पड़ जाएगा और निक्षेपण कार्य में तेजी आने लगी। वृद्धावस्था में याद रखना, नदियों का निक्षेपण कार्य तेजी से होता है लेकिन अपरदन धीरे धीरे होता है। ये बात हमें ध्यान में रखनी है। इन परिवर्तनों की मदद से नए अपरदन चक्र अपने कार्य समापन की ओर तब तक बढ़ते भैया जब तक कोई नया व्यवधान नहीं आ जाता है, तब तक ये ऐसे काम करते रहेंगे। इसके आगे देखते हैं अपवाह तंत्र देख लें। तो अपवाह तंत्र क्या भाई? पूर्ण रूप से विकसित अपवाह बेसिन में नदीकृत स्थलाकृतियों का अच्छा विकास होता है। तो कहानी के रूप में है, भूमिका के रूप में, भूमिका बनानी पड़ती है। अपवाह तंत्र वैसे होता क्या है? सिंपल सी भाषा में अगर बोला जाए, साधारण भाषा में, तो मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियों के द्वारा अपवाहित जो क्षेत्र होता है या उनके द्वारा जो अपवाहित मार्ग होता है, जो मार्ग अनुसरण, मार्ग का अनुसरण करते हुए बहती हैं ये सभी एक साथ, वही तो अपवाह तंत्र है सिंपल भाषा में। एक बड़ी नदी अपनी सहायक नदियों के साथ एक अपवाह बेसिन बनाती है। दो अपवाह बेसिनों के बीच स्थित उच्च स्थलीय भाग को जल विभाजक कहा जाता है। भारत में ऐसी एक जगह है, दो जगह है फिलहाल, लेकिन एक है नदी जल विभाजक, एक है सिर्फ जल विभाजक। नदी जल विभाजक के रूप में अंबाला, अंबाला है एक जगह, याद रखना भारत में, और नदी जल विभाजक के रूप में कार्य करता है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। दक्षिण भारत में पश्चिमी घाट की पर्वत श्रेणी एक जल विभाजक है, पश्चिमी भाग की पर्वत श्रेणी, जिसकी एक ओर की नदियां पूर्व की ओर बहती हैं और बंगाल की खाड़ी में दूसरी ओर की नदियां पश्चिम की ओर बहती हुई अरब सागर में गिर जाती हैं, है ना भाई। जाहिर सी बात है, पूर्व की नदी होंगी तो कहाँ जाएंगी, अब पहाड़ को पार करके थोड़े जाएंगे कहीं, बंगाल खाड़ी में आ जाएंगे। लेकिन पश्चिम की जो नदियाँ हैं वो, वो भी पहाड़ नहीं पार करेंगे, वो पश्चिम में गिर जाएंगे अरब सागर में जाके। उस पर्वत या उच्च भूमि को जिससे होकर नदी बहती है और जल ग्रहण करती है, नदी का वही होता है अपवाह क्षेत्र। प्रारंभिक मौलिक ढाल पर बहने वाली नदी को अनुवर्ती नदी कहते हैं। इस अनुवर्ती नदी में मिलने वाली सहायक नदी को बोलते हैं परिवर्ती। अनुवर्ती नदी कौन सी है? जो मौलिक ढाल पर बहने वाली नदी है, इस अनुवर्ती नदी में जो नदियां और मिलती हैं उनको क्या बोलेंगे? परवर्ती नदी, जो सहायक नदियां हैं। तो परवर्ती नदी जो कमजोर चट्टानी संस्तर में अपनी घाटी बनाती है, चट्टानी संरचना द्वारा नियंत्रित होती है। चट्टानी संरचना का मतलब है कि चट्टान की बनावट कैसी है, मुलायम है, कड़ी है, है ना, कड़ा है, मुलायम है, कैसा है, उसकी संरचना पर निर्भर करेगा। यदि किसी क्षेत्र में एक ही प्रकार और गुण वाली चट्टानें हों तो नदी को अपनी दिशा ठीक करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ऐसी नदी को अक्रमवर्ती नदी कहते हैं, जिनको अपनी दिशा ठीक करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, उनको अक्रमवर्ती। इन सभी प्रकारों के नदी प्रारूप चार सामान्य अपवाह तंत्र बनाते हैं, जिसको नाम है भैया द्रुमाकृतिक, वृक्ष के समान, समानांतर, जालीनुमा और ये अपवाह तंत्र। ये चार प्रकार के अपवाह तंत्र होते हैं भैया, इनका नाम याद रखना। द्रुमाकृतिक अपवाह तंत्र क्या है भाई? अगर इसको देखेंगे द्रुमाकृतिक अपवाह तंत्र, तो ये अक्रमवर्ती नदियों से बनता है तथा देखने में वृक्ष के समान लगता है। नाम ही है वृक्ष के समान। अंग्रेजी में इसे डेंड्रिटिक पैटर्न बोलते हैं। अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Dendritic pattern. यह शब्द ग्रीक भाषा के डेड्रेन शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है वृक्ष, डेंड्रेन। ठीक है, डेंड्रिटिक पैटर्न डेंड्रेन शब्द है, ग्रीक शब्द है, अर्थ होता है वृक्ष। तो इस तंत्र में मुख्य नदी क्या करती है? वृक्ष के तने के समान होती है और उसकी सहायक नदियां क्या करती हैं भाई? शाखाओं की शान भांति मुख्य नदी में आकर न्यून कोणों पर मिलती रहती हैं, याद रखना। और शुरू में अनेक सहायक नदियों के मिलने से इसका क्रमशः विस्तार होता है, किंतु कुछ समय बाद कुछ ही बड़ी सहायक नदियों के रह जाने से क्या होता है? यह तंत्र सरल सा दिखाई देता है। समानांतर अपवाह तंत्र क्या है? ये तीव्र ढालों पर विकसित होता भैया, याद रखना। इसमें सहायक नदियां मुख्य नदी में मिलने से पहले बहुत दूरी तक उसके लगभग समानांतर बहती हैं, है ना। जालीनुमा अपवाह तंत्र क्या भाई? जाली की तरह होगा ना। तो जालीनुमा अपवाह तंत्र वलित संरचना पर विकसित होता है, वलित संरचना पर, जहां कठोर चट्टान के अपनत कटकों के मध्य अभिनत घाटियां होती हैं। इसमें चट्टानें एक समान गुण वाली नहीं होती हैं, याद रखना। एक समान गुण वाली जहाँ पे चट्टानें नहीं होंगी वहाँ पे कौन से जालीनुमा अपवाह तंत्र बनेगा। इसमें चट्टान एक समान गुण वाली नहीं होती, इसमें क्या होता है? सीधी लंबी घाटियाँ होती है और सहायक नदियाँ क्या मुख्य नदियों के लगभग समकोण पर आकर मिलती हैं। जैसे ये मुख्य सहायक नदी है, इस पर ऐसे मिल जाएगी, ऐसे, ठीक है।
मुख्य नदी लगभग समकोण बनती है। इस तंत्र में नदियों की व्यवस्था लगभग समकोण चतुर्भुज के समान होती है। इसे बोलते हैं जालीनुमा अपवाह तंत्र। तो अरीय अपवाह तंत्र क्या है भाई? ये देखिए, अभी चित्र आप देख सकते हैं, ये वृक्ष द्रुमाकृतिक है, ये जालीनुमा और ये अरीय समानांतर भी है। ठीक है, तो अरीय अपवाह तंत्र क्या है? इसमें नदियाँ एक स्थान से निकलती हैं, सभी दिशाओं में साइकिल के पहिए की तीलियों की तरफ बहती रहती हैं। ठीक है, ये वाला, ये वाला जो चित्र है, किसी गुंबदाकार क्षेत्र के शीर्ष स्थल से निकलने वाली नदियाँ अरीय अपवाह तंत्र का निर्माण करती हैं। किसी गुंबदाकार क्षेत्र के शीर्ष स्थल से जो निकलती हैं। पारसनाथ पहाड़ी की ढालों से निकलने वाली नदियाँ अप अरीय अपवाह तंत्र का एक सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करती है। तो भैया पारसनाथ पहाड़ी कहाँ है ये आपको बताना है। इन मुख्य अपवाह तंत्रों के अतिरिक्त मरुभूमि में आंतरिक अपवाह भी पाया जाता है। यहाँ नदियाँ कुछ दूर बहने के बाद बालों में विलीन हो जाती हैं और किसी समुद्र या झील तक पहुँचने में विफल हो जाती हैं। पर्वतीय क्षेत्र में कहीं-कहीं पूर्ववर्ती अपवाह देखने को भी मिलता है, जहाँ कोई नदी ऊंची पर्वत श्रृंखला के आर पार किसी गहरी घाटी को काटकर बहती है, जैसे सिंधु, सतलज नदियाँ क्या करती हैं, तिब्बत के पठार से निकलकर हिमालय की पर्वत श्रृंखला को काटती हुई हिमालय के दक्षिण में स्थित मैदानों में बहती हैं ये। और ये नदियाँ क्या हैं, पूर्ववर्ती अपवाह का उदाहरण पेश करती हैं भाई। तो ये क्या करती है, पूर्ववर्ती अपवाह का उदाहरण पेश करती है। जल जब नदी के मार्ग में पर्वत का उत्थान होने लगता है तो कैसे होता है, जैसे जैसे पर्वत ऊपर उठता जाता है वैसे वैसे नदी क्या करती है, अपने अपरदन क्षमता से अपने मार्ग में पड़ने वाले इस अवरोध को लगातार क्या करती है, काटती रहती है। पूर्ववर्ती उदाहरण है ये। नदी तल पर पर्वत के उत्थान और नदी अपरदन द्वारा कटकर नदी घाटी के तल के नीचा होने की प्रक्रियाओं की दर एक समान होती है और यह नदी के बहाव की दिशा में कोई अंतर नहीं पड़ता है। ठीक है, अब हम देखेंगे गतिमान बर्फ या हिमानी। ये तीसरी वीडियो बनानी पड़ेगी इसकी, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जा रही है। ठीक है, गतिमान बर्फ क्या है, हिमानी क्या है भाई? जल के समान बर्फ भी गतिमान होता है, याद रखना, और अपने कार्यक्षेत्र में विशिष्ट प्रकार के भूदृश्यों का निर्माण भी करती है। उन पर्वतों उच्च अक्षांशीय प्रदेशों में जो पहले कभी हिमानी से ढके हुए थे, गतिमान बर्फ द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां वहां पर देखने को हमें मिल सकती हैं। बात समझ रहे हैं? उन क्षेत्रों में जहां तापमान हिमांक बिंदु से कम होता है, तापमान क्या होगा, हिमांक बिंदु से कम होगा, जलवृष्टि हिम के रूप में वहीं पे होती है। जहां वार्षिक हिमालय हिमपात, वो जहां वार्षिक हिमपात की दर उसके पिघलने और वाष्पित होने की दर से अधिक होती है। वार्षिक हिमपात की दर, हिम मतलब गिरना, बर्फ का गिरना लेकिन उसके पिघलने और वाष्पित होने की दर से वो अधिक होगा। वहाँ पर बर्फ़ की मोटी तह भाई ज़्यादा गिर गिर रहा ज़्यादा मात्रा में, लेकिन ख़त्म हो रहा धीरे धीरे, तो क्या होगा भाई, जाहिर सी बात है जमेगा ही। तो अधिक होती है, जमने की दर अधिक होती है, वहाँ बर्फ़ की मोटी तह जम जाती है। ताज़ा हिम कुछ दिन तक जमीन पर दबे पड़े रहने पर ठोस सघन रवेदार बर्फ बन जाता है और नमी के पुनः जमते रहने दबाव के कारण ही उसमें यह रूप परिवर्तन होता है। दबाव के कारण बर्फ के कणों के बीच की हवा जब निकल जाती है तो क्या होता है, तो वह ठोस संगठित रूप धारण कर लेता है और दाब तथा गुरुत्वाकर्षण के कारण क्या होता है, वो गतिमान हो जाता है। किसके कारण? दाब और गुरुत्वाकर्षण के कारण। बहुत ही धीमी गति से बहने वाली इस बर्फ की नदी को हिमानी बोलते भैया। सबसे पहले सन 1834 में, नाम याद रखना, लुई अगासिस हैं एक। कब? 1834 में। तो सबसे पहले और 1834 में लुई अगासिस नामक स्विस, स्विट्जरलैंड के विद्वान थे, इन्होंने सिद्ध किया था कि हिमानी के बर्फ में गति होती है। तो किसने सिद्ध किया भाई, पता होना चाहिए, और कब किया ये भी पता होना चाहिए। हिमानियाँ क्या करती हैं, हिम क्षेत्रों से निकलकर बहती हैं, इन्होंने ऐसा सिद्ध किया। इन्होंने बताया कि हिमानी के बर्फ में गति होती है। ऑस्ट्रेलिया के अलावा, ऑस्ट्रेलिया के अलावा सभी महाद्वीपों में हिमानियाँ मिलती हैं। हिम क्षेत्र हमेशा में हमेशा हिमरेखा से ऊपर स्थित होता है, ये याद रखना। हिमरेखा क्या है? हिमरेखा एक ऐसी रेखा होती है भाई कि जिसके ऊपर, जिसके बाद बर्फों का जमना, बर्फों का जमाव मिलता, मिलने लगता है, वही है हिमरेखा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि हिम क्षेत्र जो होता है वो हमेशा हिमरेखा से ऊपर ही स्थित होता है। तो ये पॉइंट हमें याद रखना है। हकीकत भाई, शुरुआत जहाँ से होगी वहाँ पे ज़्यादा मिलेगी या फिर बिल्कुल ऊंचे स्थान पे मिलेगी। ध्रुवीय क्षेत्र में ज़्यादा बर्फ मिलेगी या फिर अक्षांशीय क्षेत्रों में मिलेगी। कर्क रेखा, मकर रेखा उसके ऊपर चलिए साढ़े छियासठ पर तो मिलेगी तो, लेकिन ध्रुवीय क्षेत्रों की अपेक्षा कम मिलेगी। तो यह हिमरेखा क्या होती है? ध्रुवीय प्रदेशों में समुद्री जल स्तर से लेकर विषुवतीय प्रदेशों में 5000 मीटर से भी ऊंचाई तक मिलती है और इसकी ऊंचाई वायुमंडलीय आर्द्रता और वृष्टि की मात्रा पर निर्भर करती है। भैया याद रखना, इसकी ऊंचाई किस पे निर्भर करेगी। यही कारण है कि हिमालय की दक्षिणी ढाल पर इसकी ऊंचाई पूर्व से पश्चिम की ओर क्रमशः 4250 मीटर से 5800 मीटर है। ये प्रश्न पूछा गया है, हिमालय में बर्फ या हिमरेखा की ऊंचाई क्या है, तो उसका उत्तर है भाई 4200 से 6000 मीटर।
ठीक है, मोटा मोटा आंकड़ा है। इसका कारण क्या है कि आर्द्रता पूर्ति में क्रमशः निरंतर और निरंतर कमी, ढाल की तीव्रता, आर्द्रता पूर्ति में न्यूनता के कारण हम जैसे जैसे हिमालय पर्वत के ऊपरी आंतरिक मुख्य आंतरिक शुष्क भाग की ओर बढ़ते हैं, हिमरेखा की ऊंचाई भैया बढ़ती ही जाती है। याद रखना, शीत ऋतु में हिमालय क्षेत्र की मौसमी हिमरेखा नीचे खिसक आती है, शीत ऋतु में थोड़ा और खिसक जाएगी। ये साढ़े बयालीस सौ था तो बयालीस सौ, इसीलिए हमने बता दिया बयालीस सौ से छः हज़ार मीटर। हिमरेखा के ऊपर हिम क्षेत्र के विकास के लिए उपयुक्त परिस्थितियां पाई जाती हैं भैया। कौन सी हैं? मंद ढाल, जहां से ताज़ा हिम पवन द्वारा हटाई ना जा सके और एवे लाश के रूप में टूटकर ढाल से नीचे ना गिरे। पहला है मंद ढाल। दूसरा क्या है? सूर्य की सीधी किरणों से सुरक्षित कुछ गहरे स्थानीय गर्त। हिमरेखा के ऊपर हिम क्षेत्र के विकास के लिए उपयुक्त कारक हैं भैया ये दो। गतिमान बर्फ धरातल को अपने अपरदन कार्य द्वारा काटती है और जिस अवसादी बोझ को ढोती है उसे अपने तल पर निक्षेपण कार्य द्वारा जमा भी करती है। इस अवसाद को वह कट काट कर क्या करेगी? अपने साथ लाती है और कुछ अवसाद उसकी घाटी के किनारों पर स्थित चट्टानी भागों में टूट कर गिरते हैं। उस क्षेत्र की सभी पुरानी स्थलाकृतियाँ क्या होती हैं? विनष्ट हो जाती हैं। तो उनके स्थान पर गतिमान बर्फ अथवा हिमानी द्वारा किए गए कार्यों के परिणाम स्वरूप नई स्थलाकृतियों का निर्माण भी होता है। हिमानियों को चार मुख्य वर्गों में बांटते हैं। तो चार मुख्य वर्ग कौन कौन से हैं? तो एक तो भैया महाद्वीपीय हिमानी, दूसरी है हिमछत्रक हिम पर्वतपदीय हिमानी, हिमछत्रक, तीसरी है पर्वतपदीय और एक है हिमनदी। तो आजकल क्या है? आजकल महाद्वीपीय हिमानियाँ जो विशाल क्षेत्र में हिम की विस्तृत चादर से दिखती हैं, अपने वर्ग की पुरानी हिमानियों से बहुत छोटी हैं। ये महाद्वीपीय हिमानियों की बात कर रहे हैं। पुराने जमाने में ये हिमानियाँ उत्तरी यूरोप कहाँ कहाँ थी भाई? पहले उत्तरी यूरोप, एशिया, उत्तरी अमेरिका के उत्तरी अर्धभाग के अधिकांश क्षेत्रों को ढके हुई थी। ऐसी महाद्वीपीय हिमानियाँ आज भी अंटार्कटिका महाद्वीप और ग्रीनलैंड में मौजूद हैं। उदाहरण देखा जाए तो आइसलैंड की सबसे बड़ी हिमचादर का क्षेत्रफल चौरासी सौ पचास वर्ग किलोमीटर है और वहाँ पर बर्फ की मोटाई भी एक हज़ार मीटर है। हिमछत्रक देखें तो हिमछत्रक ऊंची पर्वत चोटियों को ढके रहते हैं जिनसे हिमनदियाँ निकलती रहती हैं। ऊपरी अक्षांशों में पर्वतपदीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली व्यापक हिमचादर को हिमचादर को पर्वतपदीय हिमानी कहते हैं। इस वर्ग की हिमानियाँ क्या करती हैं? दक्षिणी अलास्का में भाई पाई जाती हैं। तो हिमनदी क्या है?
हिमनदी ऊँची पर्वत श्रेणियों पर हिमानदी हिमनदियाँ होती हैं ऊँची पर्वत श्रेणियों पर, जैसे हमारे देश में हिमालय पर्वत के ऊपरी क्षेत्रों में पाई जाती हैं। इन्हें पर्वतीय हिमानी या घाटी हिमानी भी कहते हैं। नाम याद रखना। वास्तव में हिमनदी का अर्थ होता बर्फ की नदी भाई। महाद्वीपीय हिमानियाँ हजारों वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र ढकती हैं, हजारों मीटर मोटी होती हैं और अपने जमाव के मध्य भाग से चारों ओर हर दिशा में प्रवाहित होती रहती हैं। तो क्या होगा? किंतु हिमनदी पर्वतीय ढालों पर घाटी में सीमित होकर नीचे की ओर बर्फ की नदी के रूप में बहती रहती है। याद रखना, सीमित होकर बहती है। इनके आकार में काफी विभिन्नताएँ होती हैं भाई। कैसे कि भारतीय हिमनदियों में सबसे बड़ी काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सियाचिन हिमनदी है। सबसे बड़ी, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है पेपर में, सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है, ग्लेशियर सबसे बड़ा कौन सा है, तो सियाचिन ग्लेशियर है। ये बहत्तर किलोमीटर लंबा है। याद रखना, लंबाई भी पूछी गई पेपर में। उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश नहीं, ये पुरानी NCERT है, ठीक है, तो उस आज का उत्तराखंड है, उस समय का तत्कालीन उत्तर प्रदेश की बात हो रही थी, यहाँ पे उत्तराखंड की बात हो रही है। तो उत्तर, उत्तराखंड में यहाँ पे हम पढ़ लेंगे गंगोत्री हिमनद है जो साढ़े साढ़े पच्चीस किलोमीटर लंबा है। हिमालय के पर्वत श्रृंखलाओं के अन्य भागों में अनेक छोटी हिमनदियां हैं जिनकी लंबाई पाँच से दस किलोमीटर के बीच है। तो एक चीज़ हमें ये भी पता हो गया कि जो हमारा सियाचिन ग्लेशियर है वो किस श्रेणी में स्थित है, काराकोरम, ठीक है। इसके आगे देख लेते हैं, हिमनदी के पर्वतीय शीर्ष पर एक विस्तृत हिम भंडार होता है जहां से एक हिम जिह्वा निकलकर किसी पुरानी घाटी में धीरे धीरे नीचे की ओर बहती और उष्ण भाग में पहुंचकर पिघल जाती है। भैया अधिक हिमपात वाले वर्षों में ये हिमनदियाँ पर्वत ढाल पर और नीचे तक जा आ जाती हैं। अठारह सौ अट्ठावन तक ये हिमनदियाँ क्या थीं, आगे बढ़ रही थी, किंतु अब इनका हिमोन हिममुख जो है पुरानी सीमा रेखा से पीछे की ओर खिसक रहा है। आधुनिक युग में देखें तो अपेक्षा शुष्क जलवायु के प्रभाव से इनका अधिकांश हिम बर्बाद भी हो रहा है। इस तरह हिमनदी एक प्रकार से जलवायु परिवर्तन का मापक भी होती है। याद रखना, हिमनदी जलवायु परिवर्तन का मापक होती है। आपने पढ़ा होगा बेलनाकार नमूना निकाला जाता है, उससे पता लगाया जाता है जलवायु में कितना परिवर्तन हो रहा है, है ना। हिमनदी केवल हिम का एक पुर्ज मात्र नहीं है, बल्कि इसमें ऊपर से नीचे तक चट्टानी पदार्थ भी भरे होते हैं। इस चट्टानी पदार्थों को अपोढ़, क्या बोलते हैं, अपोढ़ हिमानी गोलाश्म, गोलाश्म मृत्तिका। इसका संगठन बेमेल होता है और इसमें गोलाश्मों के साथ मिट्टी भी मिली होती है। ये गोलाश्म क्रमहीन नुकीले रूखड़े रूखड़े चट्टानी टुकड़े होते हैं। नदी घाटी में पाए जाने वाले गोलाकार चिकने रोड़ों से हिमनदी के गोलाश्म बिल्कुल भिन्न होते हैं। शुष्क हिमशुद्ध, शुष्क हिम जो होते हैं उस शुद्ध जल की तरफ बहुत ही कम अपरदनकारी होता है, किंतु चट्टानी अवसाद इसे अपरदन कार्य के लिए क्या करती है, सक्षम औजार देती है भाई, और सक्षम औजार देती है जिसके सहारे क्या होता है, हिमनद हिमनदी अपने तल तथा किनारों से चट्टानों को खरोंचती, काटती, तोड़ती रहती है। और यही कारण है कि चट्टानी औजार घिसते घिसते एक सतह पर खूब चिकने हो जाते हैं, जिस पर बहुत ही बारीक खरोंच के निशान भी पड़े होते हैं। ये निशान समानांतर पतली धारियों के रूप में होते हैं। हिमनदी की गति बड़ी ही धीमी होती है। ग्रीनलैंड में ग्रीष्मकाल में ये 18 किलोमीटर प्रतिदिन, याद रखना, गति से आगे बढ़ती है, किंतु अन्य क्षेत्रों में इनकी गति 3 से 40 सेंटीमीटर प्रतिदिन की होती है। ये भी हमें ध्यान रखना है। अगला टॉपिक आएगा, उसी पर रोक देंगे वीडियो। हिमनदी की गति घाटी के ढाल और हिम परतों की मोटाई पर भी निर्भर करती है। यही कारण है कि हिमनदी की गति बीच में अधिक और किनारों पर कम होती है। भैया बीच में अधिक होगी, किनारों पर कम होगी। किनारे पर हिम की मोटाई कम होती है, याद रखना। और दीवार तथा तल से घर्षण भी अधिक होता है और किनारों पर चट्टानी अवसादों के बोझ से भी गति घटती रहती है। हिमनदों के अंदर असमान गति होती है। हिमनदी की ऊपरी सतह आधार की अपेक्षा अधिक तेज गति से चलती है। जो ऊपरी सतह है ना, वो आधार की अपेक्षा अधिक तेज होती है। आधार पर वो धीमे, ऊपर तेज। इस असमान गति के कारण हिम के फटने से उस पर जो दरारें पड़ेंगी उसे बोलेंगे हिम विह्वर। चूँकि किनारे की बर्फ बीच वाले बर्फ से चाल में पिछड़ जाती है। बीच क्या किनारे वाले की जो बर्फ है वो बीच वाले बर्फ से चाल में पिछड़ती है, इसलिए हिमनदी पर किनारे से बीच की ओर जाते हुए छोटे और छिछले हिमचादर हिम विद्वर विवर दिखाई पड़ते हैं। जहाँ घाटी का क्या होता है, ढाल अकस्मात तीव्र हो जाता है, वहाँ हिम नदी के आर पार अनेक गहरे हिम विवर बन जाते हैं। यहाँ ढाल से पीछे वाले भाग की बर्फ तीव्र ढाल पर उतरती हुई बर्फ की रफ्तार से नहीं चल पाती। अतः ऐसे तीव्र ढालों के ऊपर क्या होता है, हिम नदी बड़े बड़े हिमखंडों में टूटने लगती है और आगे बढ़ने पर जब ढाल फिर से मंद हो जाए तो क्या होगा, तो भैया सीधी सी बात है, हिम नदी पर विकसित ये विफर क्या होंगे, बंद होने लगेंगे और हिमखंड आपस में जुड़ने लगते हैं। हिमखंड का धरातल फिर से चिकना होगा, समतल बन जाएगा। हिम नदी जब घाटी के संकीर्ण भाग से अपेक्षाकृत चौड़े भाग में प्रवेश करती है तो चौड़ाई में वृद्धि होने का क्या होगा, हिम नदी के धरातल पर बहाव की दिशा में धीरे धीरे लंबे और गहरे विदर विकसित होने लगते हैं। हिम नदी पर बने ये विदर क्या करते हैं, उस नदी पर चलने वालों के लिए बड़े ही खतरनाक सिद्ध हो सकते हैं, है ना। तो खास ताजी बर्फ में ये सब होता रहता। तो फिर क्या है, अब देखिए इसके आगे देखेंगे थोड़ा सा। उस समय क्या होगा, ये शेर अथवा हाथी फंसाने वाले फंदों पिंजड़ों की तरह साहसी पर्वतारोहियों से लेकर भोले भाले यात्रियों तक को धोखे में डाल देते हैं और उन व्यक्तियों को अपनी जान गंवानी पड़ती है। इनमें से अनेक विदर एक से दो मीटर चौड़े, पचास से लगभग दो सौ मीटर गहरे भी होते हैं। ये दैत्याकार मुख वाले विदर ताजी बर्फ से भर जाने, पूरी तरह ढक जाने के बाद ऊपर से दिखाई नहीं पड़ते हैं। ठीक है भाई। बालू बजरी चट्टानी ककड़ों टुकड़ों के रूप में औजार की उपस्थिति के कारण हिम नदी चट्टानों पर शक्तिशाली घर्षण प्रभाव डालती है और ठीक उसी प्रकार से जैसे बालू लगा कागज, रेगमाल जिसको बोलते हैं, काठ की बनी सामग्री पर डालता है। यदि हिमनदी द्वारा अपरदन धरातल के काफ़ी छोटे भाग पर होता है, फिर भी इससे निर्मित जो स्थल रूप हैं वो हिमानी द्वारा प्रभावित क्षेत्र के विशिष्ट लक्षणों को प्रदर्शित करते हैं। याद रखना, हिमनदी द्वारा बनाई गई मुख्य स्थलाकृतियों में यू आकार की घाटी होती है, लटकती घाटी, हिमगह्वर, कोरी बेसिन, भेड़ शिलाएं, ये सब मुख्य होती हैं। ठीक है, अब अगला टॉपिक जो बनेगा वो हमारा होगा भैया हिमनदी द्रोणी या यू आकार की घाटी। तो इसको हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, तो आज की वीडियो लंबी बहुत हो रही है, तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे और आप लोग ध्यान से सुन लीजिए इसको पूरा वीडियो, नोट डाउन भी कर सकते हैं। जो नहीं, जो डाउट में लगे वो आप हमसे पूछ भी सकते हैं बेफिक्र होके, इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं हमें। ठीक है, या फिर आप इसी नंबर पे टेलीग्राम मैसेज कर सकते हैं हमको। ठीक है, तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे और अगली वीडियो के साथ हम कल मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।